बंगाल की मुख्यमंत्री बंटा बनरजी ने का है कि केरल और बंगाल पर केंदर सरकार के चुनाव को लेकर आना जाना हुरा है लेकिन मनिपूर में घर-घर में आग है और दंगा हो चुका है लाखों की संख्या में लोग शहर और अपने घरों को छोड़ कर भाग गये हैं लेकिन केंदर सरकार का इस पर कोई ध्यान नहीं है इसको लेकर कड़ी आवाज उठाई बंगाल के मुख्यमंत्री ममता दीदी ने आपको बता दें कि मनिपूर में पिसले बहतर घंटों से उपर जो तस्वीर से आमने आ रही है वे भयानक है घर-घर में और सड़क में आग लगी थी तो पुलिस की गाड़ियों से लेकर शॉपिंग माल सभी इलाकों में आग क्या तांडव था लाकों के उपर लोगों ने खुद अपना घर और शेहर छोड़ कर भागना सुरू कर दिया दीदी ने कहा जहां डबल इंजन की सरकार चल रही है वहीं पर दंगा क्यों हो रहा है ये एक बड़ा सवाल सामने आ रहा है मोधी जी और हमेश शाह को मौनिपूर पहुचना चाहिए जहां पर दंगा हुआ है देश के सभी राजे और बंगाल के हजारों स्टूडेंट पढ़ाई करने जाते हैं मनिपूर उन लोगों को जल्द ही वापस बंगाल लाने के प्रयास सुरू करेगी बंगाल सरकार प्रयां बंगाल, लोगोष यो नूवर को ऑंगाल, जूख को प्रयां टूबपार प्रयाँ से पटाँण है एव्यास सम्रीट को आख बंगाल, दियन मनिपूर इसाइवाविक प्रयास सुरूट है हैं और आपता ओपनी ज़डित और सही उन्हों और स्था ऑपनी तप्राइब एनल प्राइब प्राइब थे विग्ट विवे प्राइब कर देड आपसे कि बॉटिए बद गूंध पर आपसकंटार और यहाय च्रदिर स्था सित्था क्यास ट सीट्बट तबूटन इस the flood of blood is going on or the blood speed is going on what is the priority I will certainly say election will come and go and this country the political party especially the national parties who are in government they have so many leaders so many chief ministers so it is very easy to go for election campaigning instead of coming in Bengal I don't mind for that I will come but I think this was very important that they should visit money to past I know if there is a violence I will not prefer to important personalities to visit there for the restoring of peace but if anything happens in Bengal next day how they come instead of 144 instead of the area we request from the police side that don't enter the police press please let us try to restore the peace fast if any incident happens but